दोस्तो हाज हम देखेंगे कि हम android app में किस तरह localization कर सकते हैं और हम अपनी language different languages को support कर सकते हैं जो different android devices पे चलेंगे सबसे पहले new में जाके file में जाके new android application project यहाँ पर हम कर देते हैं इसका इसमें एक्टिविटी क्रेट करनी है लोकलाइजेशन आप है यह नेक्स्ट ब्लैंक एक्टिविटी होगी main activity यह हमारा project create हो गया इसमें हमारे पास चाह रहा है hello world लिक हुए है मजीद हम resources में जाके values में जाके स्ट्रिंग को देखेंगे हुमारे पास यह स्ट्रिंग अवेलिबल है hello world का इसकी जगह पे सबसे पहले हमने गया करने हैं हमने एक image insert करेंगे और साथ में हम उसकी उन श्यायर की जो एक poem है वो हम insert करेंगे हां से जाते हैं कि हम एक pulse आपके image को कॉपी करते हैं हम पर आ जाते हैं mdp में ही इसको पेस्ट कर देते हैं यह हो गया और इसके बाद हम इसको image में आ जाते हैं image view top पर रखना है okay इसके बाद यह में जायत उता रहा है missing content description android description and all and all इसको पर इसको करते हैं तो पर इसमें hardcoded string है and it effect android and all ok अब हम इसको करते हैं सेफ, तो ये आ गया लाता में, अच्छा, इसके बाद हम इसको करते हैं निवाइस, और पुटी इसका आ गया, रोड आ गया, और ग्रेग करके, सेंट्रल होरिजेंट्रल है, और यहां प्याँ इसको ड्रॉप करते हैं, इसको इसको करते हैं, यह हो गया, इसको हम लेयाओट में, अलाइन, बिलोग, इसको लाइन, ठेक हो गया, और इसमें यह लेंपे हम इसको लाइन करना है, अब यह हमारे पास जो है, इसको हम सेफ कर देते हैं, आपका बहुत शुक्रिया, ो और इसको हमारे पास अलाइन, इसको दो भ्रॉप कर दो पास तुक्रियां, यह ज़िए